नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करूंगा बेहद अच्छे होंगे और मजे में होंगे। सर 14 जुलाई SSC CGL का पेपर हो चुका है फर्स्ट शिफ्ट का। क्या बच्चों का REVIEW है, कैसा पेपर आया है, सारी बातें करेंगे। सबसे पहले जिन भी बच्चों का exam हो चुका है, बच्चे आप कमेंट बॉक्स में questions मेंशन कर सकते हैं, किस तरीके के क्वेश्चन आए हैं। दूसरी चीज, जिन भी बच्चों का exam है आज है या फिर फ्यूचर शिफ्ट में, आराम से जाओ भाई। पेपर का लेवल इजी टू मॉडरेट है। इजी टू मॉडरेट का मतलब है इजी है। सरकार अगर मैं बात करूं सेक्शन वाइज, सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा मैथ्स की। आप कहोगे सर पढ़ाते reasoning हो लेकिन बात सबसे पहले मैथ्स की कर रहे हो। बिल्कुल मैं बात मैथ्स की करूंगा। कारण क्या है भाई, मैथ्स हर बार कैलकुलेटिव आ रहा था पिछले 2 से 3 साल। हाँ पेपर इजी था बट कहीं ना कहीं 3 से 4 क्वेश्चन बच्चों को परेशान कर रहे थे, लेकिन इस बार कैलकुलेशन का कोई काम नहीं था ज्यादा, बच्चे पेपर बिल्कुल ईजी था। आप ये कह सकते हैं 23 या 24 क्वेश्चन बहुत ईजीली और बहुत कम टाइम में आप स्कोर कर सकते हैं। सर 23 से 24 क्वेश्चन आप ईजीली मैथ्स में गेन कर सकते थे। हाँ अगर कोई ठीक ठाक बच्चा है तो 20 से 22 पे भी रुका है, ऐसा नहीं कह सकते कि हर बच्चा ही पहुंचा है 24-25 पे। तो बेटा 20-22 भी अगर मैं बात करूं सर, 20 से 22 भी कम स्कोर नहीं है। अगर बात की जाए मैथ्स की प्रीलिम्स को टारगेट करते हुए, आ, सरकार देखो exam का REVIEW बड़ा ही खतरनाक है, हमारे बोर्ड को भी झटके लग रहे हैं, है ना। तो बच्चा पार्टी 20 से 22 अगर आप गेन कर पा रहे हैं वो भी ठीक है भाई मैथ्स में, ठीक है। तो भाई ये कह सकते हो 20 से लेके 24 तक बच्चे बता रहे हैं रिपोर्ट आज की। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा reasoning की। हाँ मैथ्स कैलकुलेटिव नहीं था, एक क्वेश्चन सिर्फ कैलकुलेटिव था। बात करते हैं बेटा reasoning की। कैलेंडर से क्वेश्चन नहीं आया है जो बच्चे ने बताया है। सिलॉक्स से क्वेश्चन 2 थे सर, नंबर सीरीज के पैटर्न वाले क्वेश्चन थे, ब्रैकेट सिमिलरिटी वाले क्वेश्चन थे, मिसिंग नंबर से एक क्वेश्चन पूछा गया था। एज यूजुअल है बच्चे, इसमें कोई नई चीज नहीं है, ये सारे टॉपिक्स तो आएंगे ही आएंगे सर। वेन डायग्राम से एक क्वेश्चन था, डाइस से एक क्वेश्चन था। तो बच्चे ये सारी चीजें आप सोचो कि मैं कुछ बहुत नया बता रहा हूं, एनालिसिस हो गया, REVIEW हो गया। नहीं भाई, मैं कोई एनालिसिस नहीं करवा रहा हूं, मैं आपको सिर्फ ये चीज कहने की कोशिश कर रहा हूं। इजीली 23, 24 और ठीक ठाक अगर आप जा रहे हो तो 25 तक पहुंच सकते थे reasoning में। इसका मतलब पेपर इजी ही है। अगर बात की जाए बेटा जीएस, जीएस में एज यूजुअल जहां पे मैं मैथ्स और reasoning में कह रहा था एज यूजुअल पेपर इजी था, वहीं पे सिट्टी बिट्टी गुल हुई हमारे शिकारियों की जीएस में। कोई कह रहा है 7 ठीक है, कोई कह रहा है 8 ठीक है, कोई कह रहा है 9, कोई कह रहा है 10। हाँ बच्चे 15 से ऊपर भी गए हैं। कारण क्या है बच्चे, जीएस का सेक्शन एसएससी के शिकारी थोड़ा सा गड़बड़ करते ही हैं। तो बच्चे अगर आप 10 भी यहाँ पे ठीक कर रहे हैं questions तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, 20 नंबर आप यहां से उठा सकते थे इजीली, और 20 नंबर भी जीएस में ठीक ठाक स्कोर है, कम भी नहीं है ज्यादा भी नहीं है, ठीक है, एक एवरेज स्कोर मैं कह सकता हूं। अगर बात की जाए इंग्लिश की, पाजी पेपर इंग्लिश का बिल्कुल ही इजी था, कुछ ज्यादा डिफिकल्ट आप इसे नहीं कह सकते। ओवरऑल अगर बात की जाए मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस पेपर आसान आया है। जिन भी बच्चों का पेपर है भाई आराम से जाओ, आसान आ रहा है, कुछ नया नहीं मिलेगा आपको, एक परसेंट भी चीजें नई नहीं है। दूसरी चीज, थोड़ा सा वेदर के कारण प्रॉब्लम हो रही है कुछ स्टेट्स में, हिमाचल के कुछ शिफ्ट भी कैंसिल हुई हैं, कुछ बच्चों का पोस्टपोन भी हुआ है। तो बच्चे अपना ध्यान रखना है भाई, सबसे पहले अपना ध्यान रखना है। एग्जाम बिल्कुल क्लियर करना है, नो डाउट हम एग्जाम ही क्लियर करेंगे, लेकिन सबसे पहले अपना भी ध्यान रखना है। तो ऑल द वेरी बेस्ट जिन भी बच्चों का एग्जाम है, पेपर बिल्कुल मॉर्निंग शिफ्ट का इजी आया है, बाकी जैसे जैसे आते चलेंगे एग्जाम्स बच्चे वैसे वैसे आपके सामने REVIEW आता चलेगा। जय हिंद, जय भारत।